नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले MSF versus ALZ की तीन ड्रीम इलेवन की टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है, उस पर आपको क्लिक कर लेनी। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो क्रिएटर टीम पर क्लिक कीजिएगा, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको दिखाता जाऊँगा किस किस को आपको लेना है, किसको नहीं लेना है, और आखिर में कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों ऑफकोर्स आप वीडियो में खो जाए इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि अगर मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। जी हाँ दोस्तों, my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहली टीम में हमने यहाँ पे देख सकते हैं कुल मिला के हमारे पास तीन अच्छे अच्छे ऑप्शन है कीपिंग में, क्योंकि इन दोनों के बीच मेरे ख्याल से एक एक की मैच अभी हुआ है और अभी MSF की मैच एक मेरे ख्याल से चल रही है या फिर कुछ ही मिनटों में शुरू होने वाली है। तो अब हमारे पास एक ऑप्शन मैंने यहाँ पे चूज़ कर लिया डब्लू खान को, इसके अलावा किसी और कीपर को फिलहाल मैं नहीं लेने वाला हूँ। बैटिंग पर चलते हैं तो एस खान को लूँगा, जेड अल्जोई को लूँगा, दोनों की दोनों अच्छे हैं और जेड अल्जोई तो काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में है। इसके बाद टी हुसैन को मैं यहाँ पे लूँगा। इसके अलावा ज़्यादा कुछ ऑप्शन है नहीं बल्लेबाजी में, फिर भी हम देखेंगे अगले टीमों में कुछ चेंजेस करने की कोशिश ज़रूर करेंगे। इसके बाद ए ऑलराउंडर पर चलते हैं तो ए खलील को मैं ऑफकोर्स लूँगा, हर टीम में लेने की कोशिश करूँगा। एस अफरीदी जे आर को भी हर टीम में लेने की पूरी कोशिश करूँगा और तीसरे जो है यहाँ पे डी मोहम्मद को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। ये तो इस तरह से तीन ही ऑलराउंडर इस टीम में हम ले पाएंगे, क्योंकि गेंदबाजी में आपके पास काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन है। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने चार गेंदबाज पहली टीम में ले लिया, क्यू मीर क्यू मीर अफजल को इस टीम में शामिल कर लिया है। इसके बाद क्यू खान को हमें हर टीम में लेना होगा, जे जजई को मैं इस टीम में ज़रूर शामिल करूंगा, टी हुसैन को भी मैं हर टीम में लेने की पूरी कोशिश करूंगा। तो इस तरह से चार अच्छे गेंदबाज मैंने सिलेक्ट कर लिए, जिसमें से दो हमारे हर टीम में रहेंगे और देखते हैं हम दो में कुछ चेंजेस कर सकते हैं तो ज़रूर अगली टीमों में चेंजेस करने की कोशिश करेंगे। चलिए कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन जैसे कि आप देख पा रहे हैं जेड अल्जोई को कैप्टन ऑफकोर्स बनाना ही होगा, मजबूरी है दोस्तों क्योंकि काफ़ी खतरनाक परफॉर्मेंस कर रही है, तो इनको कैप्टन और ए खलील को वाइस कैप्टन बनाएंगे। तो कुल मिला के हमारी काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है। अब एक बार टीम प्रीव्यू ज़रूर कर लेते हैं।
तो जैसे टीम प्रीव्यू हम कर रहे हैं तो यहाँ पे हमने कीपिंग में एक ही कीपर को लिया डब्लू खान को। उसके अलावा भी हमारे पास एक दो और ऑप्शन है, लेकिन अभी फ़िलहाल हम एक ही कीपर के साथ जाएंगे। उसके बाद हमने बैटिंग में तीन बल्लेबाजों को लिया है, टी हुसैन, एल अल्जोई, उसके बाद एस खान। यहाँ पे तीन ही ऑप्शन है दोस्तों, मतलब और ऑप्शन है लेकिन इतने बढ़िया नहीं है। फिर अभी हम अगले टीमों में कोशिश करेंगे कि कुछ चेंजेस ज़रूर कर सके। इसके बाद यहाँ पे मैंने तीन ऑलराउंडर लिए, एक खलील को लिया है, डी मोहम्मद को लिया है और एस अफरीदी जी आर को लिया है। तीनों की तीनों बेस्ट ऑलराउंडर है और अभी तक अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर चुके हैं, तो ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं, इन दोनों को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो काफ़ी अच्छे चार गेंदबाजों को मैंने शामिल कर लिया, T Hussain, Q Mir Afzal, Q Khan और जेड अजय। तो इस तरह से हमारी पहली टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है और ज़रूर कहूँगा दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, क्योंकि ग्रैंड लीग के आपको जिता सकती है या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा के दे सकती है। तो इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करने को सलाह मैं दूंगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप इसे बिल्कुल ही स्मॉल लीग के लिए यूज़ नहीं कर सकते। स्मॉल लीग के लिए भी काफ़ी अच्छी टीम है दोस्तों, ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। फिर भी कहूँगा एक टीम ग्रैंड लीग की लगा, एक ग्रैंड लीग लगा दीजिएगा, उसके बाद आप जितने भी चाहे उतने स्मॉल लीग लगा सकते हैं, क्योंकि टीम काफ़ी कोई रिस्क नहीं है इसमें, तो आप इसको दोनों लीगों के लिए यूज कर सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर फिर से बात करें तो सबसे पहले तो आपको बता दूं, ए अल्जोई को मैं कैप्टन बना रहा हूं। जी हाँ दोस्तों, अगर इनके मतलब अभी तक मेरे ख्याल से इन्होंने तीन मैचेस खेले और इस, इनके पिछले दो मैचेस के अगर मैं आपको परफॉर्मेंस बताऊँ तो अल्जोई के ने एक मैच में दो तेरह गेंदों में चौबीस रन भी बनाए दोस्तों और उसमें तीन छक्के शामिल थे, फोर एक भी नहीं मारा था, लेकिन विकेट भी उनको दो मिली थी, यानी गेंद और बल्ले दोनों से इन्होंने एक मैच में परफॉर्मेंस किया। दूसरी मैच की भी बात कर ले तो इन्होंने तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, 22 गेंदों में 55 रनों की ज़बरदस्त खतरनाक पारी खेली, जिसमें उन्होंने सिर्फ आठ छक्के लगाए दोस्तों। आठ छक्के यानी कुल मिला के 55 रनों में उन्होंने सिर्फ छक्कों से 48 रन बनाए। साथ ही साथ यहीं पे नहीं रुक गए दोस्तों, उन्होंने गेंदबाजी में फिर से दो विकेटें लिए। तो कुल मिला के काफ़ी ज़बरदस्त ऑलराउंड ऑलराउंडर परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो इसीलिए इनको कैप्टन बनाना ज़्यादा ज़रूरी है, ना कि सिर्फ इनके पॉइंट देखकर मैं इनको कैप्टन बना रहा हूँ, क्योंकि पॉइंट देखकर कैप्टन बनाना मुझे मुझे अच्छा नहीं लगता। मैं ज़रूर परफॉर्मेंस के तौर पर कैप्टन बनाता हूँ। किसी को भले ही ज़्यादा पॉइंट्स रहे और उनका उनका पिछले दो तीन मैच में परफॉर्मेंस अच्छा ना रहा तो मैं इनको कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं बनाता हूँ। चलिए अब वाइस कैप्टन की बात करें तो एक खलील को मैं वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। इनके परफॉर्मेंस की बात कर लेते तो इन्होंने पहले एक मैच में चौदह गेंदों में सत्रह ही रन बना पाए थे, तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं किया था, लेकिन विकेट भी उनको एक मिला था, तीन चौके उन मारने में शाम मारने में सक्सेस हुए थे। वही अगर बात करें एक और मैच की तो इकतीस गेंदों में तिरपन रन बनाए थे, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त थे। इसमें उन्होंने चार चौके और चार छक्के लगाए थे। हाँ, तो यहाँ पे बल्ले के साथ इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया, लेकिन गेंदबाजी में इनको विकेट नहीं मिला था। हो सकता है उन्हें गेंदबाजी ना दी गई है या फिर कोई और रीज़न हो, लेकिन इस तरह से इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। चलिए इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। दूसरी टीम की बात करें तो यहाँ पे मैंने देख सकते हैं दो कीपर को शामिल कर लिया है, दोनों के दोनों बेस्ट है। आई जिया को भी ले आओ, ए खान को भी ले रहा हूँ, दोनों अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं तो ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं, इन दोनों को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। इसके बाद बैटिंग पर चलते तो एस खान को लिया है, जी अल्जोई को लिया और एस खलील को लिया। तो यहाँ पे मैंने एक चेंज कर लिया, हाँ थोड़ा हटके चेंज है क्योंकि ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है, बैटिंग अच्छी कर सकते हैं तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं। ऑलराउंडर्स की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं ए खलील को ऑफकोर्स लूँगा, आर खान को ले रहा हूँ, एस अफरीदी को भी यहाँ पे ले रहा हूँ। आर खान को इसीलिए लिया है दोस्तों, काफ़ी अच्छे प्लेयर है, हालांकि इन्होंने अभी तक कुछ परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं किया है, लेकिन फिर भी इनको एक टीम में ज़रूर रखिएगा क्योंकि ये काफ़ी अच्छे प्लेयर और अच्छी बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं, तो इनको एक टीम में रखना ज़रूरी है। बॉलिंग पर चलते तो बॉलिंग में देख सकते हैं दोस्तों, क्यू खान को मैं ले रहा हूँ, तो इसके बाद टी हुसैन को तो रखूंगा ही, उसके बाद डब्लू अहमद को इस टीम में शामिल कर लिया। तो इस तरह से तीन अच्छे और गेंदबाज मैंने इस टीम में शामिल कर लिए, जहाँ पे मैंने काफ़ी चेंज कर लिए टीमों में, फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला है क्योंकि जो गए हैं वो तो अच्छे थे ही, लेकिन जिन उनकी जगह पे जिसको लिया गया वो भी काफ़ी अच्छे थे। चलिए फिर से एक बार टीम प्रीव्यू करने से पहले कंटिन्यू पर क्लिक करके कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेते हैं। तो ऑफकोर्स इस टीम का कैप्टन ए खलील के साथ को ही बनाऊंगा दोस्तों, लेकिन वाइस कैप्टन यहाँ पे मैं चेंज कर रहा हूँ टी हुसैन को। इसके बाद टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं आई जिया और ए खान, इस तरह से दो कीपर मैंने इस टीम में शामिल कर लिए। उसके बाद जेड अल्जोई, एस खलील और एस खान, इस तरह से तीन अच्छे खासे बल्लेबाज मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। इसके बाद तीन ऑलराउंडर है, आर खान को, ए खलील को और एस अफरीदी जे आर को, इन तीनों को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने काफ़ी चेंजेस किए, लेकिन काफ़ी बढ़िया चेंजेस है दोस्तों। उसके बाद गेंदबाजी की बात करें तो टी हुसैन को ऑफकोर्स रखूंगा, डब्लू अहमद को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया और कियो खान को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से ये टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है। ज़रूर इसके कैप्टन और वाइस कैप्टन की फिर से बात करें तो जैसे कि दा मतलब मुझ मतलब यहाँ पे मैंने पिछले टीम में जिनको वाइस कैप्टन बनाया था उनको ही कैप्टन बना रहा हूँ, उनके बारे में ज़्यादा कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी बता देता हूँ। उन्होंने एक मैच में आ, मेरे इकतीस गेंदों में तिरपन रनों के पारी खेली थी, वहाँ पे उनको एक भी विकेट नहीं मिले थे और चार चौके और चार छक्के उन्होंने यहाँ पे लगाए थे। दूसरी मैच की बात करें तो ऑफकोर्स चौदह गेंदों में सत्रह रनों की पारी खेली थी, छोटी सी पारी खेली थी, तीन चौके लगाए थे और एक विकेट भी इनको यहाँ पे मिला था। तो इनको कैप्टन बनाने से कोई हमें नुकसान नहीं होने वाला, काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, ये और भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। अगर बात करें तो टी हुसैन को मैंने वाइस कैप्टन बनाया है दोस्तों।
अब टी हुसैन की जब बात कर रहे हैं तो यहाँ पे इनके परफॉर्मेंस के भी बारे में बात कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने भी दो मैचेस में पिछली मैच के अगर खास करके बात करें तो काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है, दो विकेट लिए हैं, साथ ही साथ इन्होंने आ, मतलब दो विकेट तो लिए ही है, साथ ही साथ इन्होंने चार गेंदों में, जी हाँ दोस्तों सिर्फ चार गेंदों में चौदह रनों की एक अच्छी धुआंधार पारी खेली थी, छोटी सी मगर धुआंधार, और इसमें दो सिक्स इन्होंने लगाए थे। यानी यहाँ पे हमें ये बात समझ में आती है कि ज़रूरत पड़ने पर ये अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। उसके पहले की मैच का की बात करें तो इन्हों इनको बल्लेबाजी नहीं आई थी, लेकिन इन्होंने एक विकेट फिर भी वहाँ पे भी ली थी, तो इसलिए इनको वाइस कैप्टन रन बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इनको वाइस कैप्टन बना सकते हैं। तो इसीलिए एक खलील को कैप्टन और टी हुसैन को मैं वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं। फिर से कहूँगा इस इस टीम को भी आप ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर है, आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, जिसकी वजह से मैं हमेशा बताता रहता हूँ कि ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा, लेकिन फिर भी स्मॉल लीग के लिए यूज़ नहीं कर सकते हैं, नहीं कहूँगा, क्योंकि काफ़ी अच्छी टीम है, दोनों के लिए ग्रैंड लीग के लिए भी अच्छी है, स्मॉल लीग के लिए भी अच्छी है। और अगर आप दोनों लीग लगा देते यानी एक ग्रैंड लीग और एक स्मॉल लीग भी लगा देते तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आप स्मॉल लीग लगाना ही चाहते तो एक ग्रैंड लीग ज़रूर लगा दीजिएगा, काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। चलिए दोस्तों इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तीसरी और आखिरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पे मैं एक ही कीपर के साथ जा रहा हूँ। अभी तक इनको मैंने मेरे ख्याल से लिया नहीं था, या फिर एक टीम में लिया था शायद। तो आई जिया को मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ, इसके अलावा कोई कीपर के साथ मैं अभी फ़िलहाल नहीं जाऊँगा। बैटिंग की बात करें तो एस खान को लिया है, एल जेड अल्जोई को ले रहा हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैं एस अली के साथ जाना चाहता हूँ। जी हाँ दोस्तों, एस खलील को ऑलरेडी हम दे चुके हैं तो, तो इनको नहीं लूँगा, एस अली के साथ मैं जाऊँगा क्योंकि ये भी अच्छे खासे बैट्समैन है, तो ज़रूर आप इनको एक हाथ टीम में शामिल कर सकते हैं। इसके बाद ऑलराउंडर पर चलते तो ए खलील को ले रहा हूँ, एस अफरीदी जे आर को तो ज़रूर लूँगा, और यहाँ पे मैं जा रहा हूँ तो डी मोहम्मद के साथ जा रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, फिर से बात करते हैं बैटिंग की, फिर से बात बता देता हूँ। एक खलील को ले रहा हूँ, एस अफरीदी जे आर के साथ जा रहा हूँ, उसके बाद डी मोहम्मद के साथ जा रहा हूँ। आप चाहे तो ए खान जाहिद को भी ले सकते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं कि अभी इनको लेना चाहिए। तो तीन बल्लेबाज हमारे पास हो चुके हैं। इसके बाद बॉलिंग में हम चार गेंदबाजों के साथ फिर से जा रहे हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं क्यू खान को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया, ए जजई को इस अजई को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ, टी हुसैन को ऑफकोर्स लूँगा, और यहाँ पे एल मोहम्मद को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, तो इनको भी मैं ज़रूर लूँगा। ये भी अच्छे खासे गेंदबाज है, परफॉर्मेंस थोड़ा कम है, थोड़ा कम है लेकिन अच्छा है, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, एक आध टीम में इनको ज़रूर शामिल कर सकते हैं। फिर से एक बार टीम प्रीव्यू कर लेते हैं, करने से पहले कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इस टीम का कैप्टन यहाँ पे बनाया है क्यू खान को। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, और एस अफरीदी जे आर को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट है, ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन इनको चूज़ कर सकते हैं। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं एक बार फिर से। तो यहाँ पे देख सकते हैं कीपिंग में मेरे पास एक ही ऑप्शन है, आइजिया को ले रहा हूँ। उसके बाद मेरे पास तीन बल्लेबाज है, जेड अल्जोई के साथ जा रहा हूँ। उसके बाद भी मैं एक एस अली को पिछले दोनों टीमों में नहीं ले पाता, इस टीम में ज़रूर लूँगा, और एस खान को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इसके बाद हमारे पास तीन ऑलराउंडर है, ए खलील, डी मोहम्मद को ले रहा हूँ, एस अफरीदी जे आर को ले रहा हूँ। गेंदबाजी की बात करें तो चार गेंदबाजी मेरे पास ऑफकोर्स आप देख सकते हैं, T Hussain, L Mohammad, Q Khan और जेड जे अजई। इस तरह से तीन चार और अच्छे खासे गेंदबाजों को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। और यहाँ पे भी मैंने काफ़ी अच्छे अच्छे चेंजेस किए हैं, ऐसा नहीं कि यहाँ पे मैंने कोई भी चेंज नहीं किया है, यहाँ पे भी मैंने चेंजेस किए, लेकिन फिर से कहूँगा जिनको लिया है और जिनको छोड़ा है दोनों अच्छे हैं, इसीलिए यहाँ पे आपको कोई नुकसान नहीं होने वाला है, हो सकता है ज़्यादा फ़ायदा हो जाए। तो अब बात करते हैं फिर से आ, कैप्टन और वाइस कैप्टन की। तो सबसे पहले मैंने क्यू खान को कैप्टन बनाया और एस अफरीदी जे आर को वाइस कैप्टन बनाया। तो इनके आप परफॉर्मेंस के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कप्तान साहब की। जी हाँ दोस्तों, क्यू खान को मैंने क्यू का कैप्टन बनाया, इसके रीज़न है दोस्तों इन्होंने एक ही मैच खेला है अभी तक और पहले ही मैच में इन्होंने काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाजी की है। इन्होंने दो ओवर में सिर्फ आठ रन दिए दोस्तों और साथ ही साथ तीन विकेटें हासिल की। तो दोस्तों चाहे टी टेन हो, चाहे टी ट्वेंटी हो, चाहे वनडे हो, चाहे टेस्ट हो, किसी भी फॉर्मेट में ये आंकड़े ज़बरदस्त कहलाएंगे, क्योंकि दो ओवर में आठ रन तीन विकेट काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है। तो इसी वजह से इनको कैप्टन बनाना ज़रूरी है दोस्तों। और साथ ही साथ एस अफरीदी जे आर की बात करें तो इन्होंने एक ही मैच में तेरह गेंदों में छब्बीस रनों की पारी खेली थी, जिसमें एक चौका और तीन छक्के शामिल थे और साथ ही साथ एक विकेट लेने में भी ये कामयाब रहे थे। तो ये भी काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है, तो ज़रूर आप इनको वाइस कैप्टन बना सकते हैं, इनके साथ जा सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया है दोस्तों दोनों के दोनों, ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाएंगे तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं, तो ज़रूर आप इस तरह से कर सकते हैं। तो कुल मिला के हमारी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है। फिर से कहूँगा दोस्तों, इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर ऐसा भी कर सके तो एक ग्रैंड लीग और एक स्मॉल लीग दोनों लगाएंगे तो भी आपको कोई नुकसान नहीं होने वाला। तो कुल मिला के हमारी तीसरी टीम भी काफ़ी अच्छी बन चुकी है, तो इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर कैप्टन और वाइस कैप्टन चेंज करने चाहिए तो आप ज़रूर चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। और साथ ही साथ टीमें भी काफ़ी अच्छी बनी है।
तो आई होप आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर लीजिए। साथ ही साथ मैंने अपनी टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है दोस्तों, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो उसके बारे में मैं आपको बता सकूँ, या फिर मैच के बारे में भी कुछ अपडेट रहती है तो वो भी मैं आपको बता सकूँ। तो इसीलिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना थोड़ा ज़रूरी है, आपके हिसाब से काफ़ी फ़ायदेमंद भी हो सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय।